रिटा किचन अब बनान जाड़ी हो चना का नास्ता अब देख सकते हैं मैंने इस भीगो के चना भीगो हुआ हो अंकुर निकली हुई है मैंसे फ्राइज बना जाड़ी हुँ देख सकते हैं एक प्याज कटकर लिया है एक हडी मिर्च है इसमें इस्तवाल करने जा रही हूं यह हल्दी पॉडर दन्या पॉडर लाल मिर्ज पॉडर और नमक देख सकते हैं मैंने करहाई चरहा दिया इसमें ओयल गरम हो गया है वह दो चमच ओयल है बहुत ज्यादा नहीं है इसमें जीरा डालने जाड़ी हूं जरास दो चुटके मैं जीरा डाला है इसमें प्याज डालने जाड़ी हूं देख सकते हैं प्याज हो गया है बहुत ज्यादा नहीं प्याज को भूनना है मुझे मैं इसमें चना डाल लई हूं नास्का बहुत ही अच्छा होता है आप बनाना जरूर। आज-समें शूख से बाशारा हूं ज़र दो शूब्षे ये जाड़ी हूं ऊच्याता है जलेगे था जलिए अब देख सकते हैं पानी एक कप डाल देख सकते हैं इसको दस मिनट के लिए ढग दिया रही है। देख सकते हैं, मैं धकन निकालने अब जा रही हूँ, मैं धकन को खोल दिया है, अब देख सकते हैं, हो गया है मर्चाना, इसे मैं थोड़ा सा गरम मसाला डालूंगी, और थोड़ा सा दो चुट्की, अब मैं छोला मसाला डाल दी हूँ, लेख सकते हैं, बिल्कुल बन के त्यार हो गया है, मैं गैस को आफ कर देती हूँ, लेट में सार कर लेती हूँ अब, देख सकते हैं, बन के बिल्कुल त्यार हो गया है, मर्चना, फ्राई चना, सुबेर का नास्ता है, यह बहुत ही हल्द होता है मेरा रोजी वीडियो आता है आप रोज देखा करिए कुछ नो कुछ मैं रोजी डालती हूं अच्छा लगए तो लाइक करिए कर सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को थैंक यू